हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बेहतर होंगे और अपने अपने घरों पर सुरक्षित होंगे। सो, आज फिर से मैं एमसीक्यूज़ के सेट लेकर आया हूँ। आज हमारा सातवां दिन है, this is our seventh day, और हम लोग आज फिर GanitTantra बेसिक टू बेस्ट के माध्यम से आपसे जुड़ रहे हैं और आज का भी सेशन हमारा लाजवाब होगा। सो, फटाफट हाय हेलो करके कमेंट सेक्शन में जुड़िए और अपनी मौजूदगी दर्ज कीजिए। और बहुत लोगों का जो डिमांड आ रहा था कि सर इसके पीडीएफ, इसके मतलब लिंक मुझे शेयर कीजिए, तो देखो जहाँ पे आप लोग यूट्यूब देख रहे हो वहाँ पे डिस्क्रिप्टिव बॉक्स है नीचे, वहाँ पर टेलीग्राम में लिंक है, उस टेलीग्राम में जुड़िए। जो भी पीडीएफ है उसके सॉल्यूशन है, जिनके बच्चे, जिन बच्चों का क्लास छूटा है वो वहाँ से क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से चीज़ों को देख सकते हैं। ठीक है, तो धीरे धीरे जो भी आपकी डिमांड्स है वो इस चैनल के माध्यम से पूरी की जा रही है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी अपने एंड से हमारी उम्मीदों को, हमारी उम्मीदों पर खड़े उतरे। कैसे होना है, क्योंकि आप लोगों के द्वारा लाइक शेयर सब्सक्राइब होगा। सब्सक्राइब तो बहुत लोग कर लिए हैं, अब शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सोशल मीडिया में शेयर कीजिए कि जिसके कारण और भी लोग जुड़े और हम लोगों को और भी लोग पहचानें। क्योंकि हम लोग ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में पढ़ा रहे हैं कि तो उम्मीद क्या होती है आप लोगों से कि आप लोगों के द्वारा बच्चे और जुड़ें और हमारी क्लास लें। ठीक है, क्योंकि क्लासेस तो फ्री ऑफ कॉस्ट चल रही है, कोई इसमें चार्जेस नहीं लिए जा रहे हैं। तो इसी कारण मैं बोल रहा हूँ कि आप लोग जितने भी लोग हैं इसको शेयर करो कि बच्चे इसे पढ़ सके और हमारी मेहनत ज़ाया ना जा जाए। क्लियर है? सो आज का क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं GanitTantra बेसिक टू बेस्ट, जहाँ पे आप लोग विशाल सिंह सर का नीचे फ़ोटो देख रहे हैं, जिन्होंने अभी आठ बजे से अपना सेशन स्टार्ट किया था मैथ्स का, और एक कॉर्नर में अनवर सर जो कि मैं हूँ, आप लोगों का क्लास लूँगा। और आज हमारा सेवेंथ डे है। क्लियर है? फटाफट हाय हेलो करके जुड़िए प्यारे बच्चों। देखिए जो भी यहाँ पर जुड़ रहे हैं, जो भी चैट से मुझे शो कर रहे हैं, कल हमारा चैट्स बहुत अच्छा हुआ था, बहुत लोग हमारे टॉप चैट में जुड़े थे। क्लियर है? तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़िए और प्लीज़ हाय हेलो करके अपनी मौजूदगी को दर्ज कीजिए। जो भी आंसर आ रहा है दीजिए आंसर, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, ठीक करने के लिए अनवर सर यहाँ बैठे हैं, है ना? तो फटाफट जितने भी आंसर होगा दीजिए। जो भी आंसर सही लग रहा है सही है, जो भी गलत लग रहा है गलत है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, समझ में आया? So will start the session. आज हमारा सेवेंथ डे, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Which of the following Chinese traveler came to India during the reign of Harshavardhan? Harshavardhan जो पुष्यभूति या वर्धना डायनेस्टी के जो एक रूलर थे, उनके समय में कौन सा चीनी यात्री भारत आया था? ओके, ऑप्शन है ह्वेनसांग, फाहियान, निकोलो कॉन्टी या बोथ ए एंड बी। फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर चाहिए। ठीक है, एंशिएंट इंडिया का ये एक क्वेश्चन आपके सामने मैंने पेश किया है, बहुत ही अच्छा। चलिए आप लोग बहुत ही अच्छा कर रहे हो और इसका आंसर मैं अभी देने वाला हूँ, पहले आप लोग ट्राई कर लो।
ओके गुड, चलो वेरी गुड। अब हम लोग इसका आंसर देखते हैं। आपका समय समाप्त होता है अब प्यारे बच्चों। इसका राइट आंसर क्या होगा? ह्वेनसांग। ह्वेनसांग साहब 635 से 642 एडी, सात साल तक भारत में रहे थे और उस समय हर्षवर्धन था। और हर्षवर्धन जी ने इनको इनवाइट किया था जब कुंभ मेला लगा था प्रयाग में, वहाँ पर इनको इनवाइट किया था। और ये एक बहुत ही बड़े बुद्धिज़्म धर्म को मानने वाले थे, बुद्धिस्ट मॉन्क थे, भिक्षु थे, क्लियर है, और बहुत ही ज़्यादा जानकार इंसान थे। एक और इंसान है बच्चों, फाहियान। फाहियान मैंने बताया था किन के समय में आए थे, मेरे दो तीन वीडियो पहले एक क्वेश्चन आया था, विक्रमादित्य, जिसको बोलते हैं चंद्रगुप्त टू उर्फ विक्रमादित्य के टाइम फाहियान साहब आए थे, क्लियर है। निकोलो कॉन्टी मैंने बताया था, देव राय टू, विजयनगर एम्पायर के देव राय टू के समय निकोलो कॉन्टी आए थे। ये कहाँ से आए थे? इटली से आए थे। फाहियान और ह्वेनसांग कहाँ से आए थे? चाइना से आए थे। क्लियर है, समझ में आया? तो right answer will be Hiuen Tsang. Very good, keep it up. जिन लोगों का राइट आंसर है उनके लिए बहुत ही अच्छा, बहुत ही उम्दा आप लोग आंसर दे रहे हो। अब याद रखो, जो जिसके द्वारा जो भी टॉप थ्री में आंसर देंगे, अगर मेरा एक क्वेश्चन पूछा गया और जो टॉप थ्री में सबसे पहले आंसर दिया उनको याद रखिएगा, उनको कमेंट सेक्शन में मैं मेंशन करूंगा। क्लियर है? क्योंकि बहुत लोग आंसर देते हैं और प्लीज़ आंसर जल्दी दीजिए। क्लियर है? सही हो गलत हो अनवर सर बैठे हैं, ठीक करेंगे। क्लियर है? हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, the Nalanda University was founded by which Gupta ruler? Nalanda University जो एक बहुत ही पुरानिक विश्वविद्यालय है, उसका फाउंडर कौन से गुप्ता रूलर ने किया था? समुद्रगुप्त, कुमार गुप्त फर्स्ट, स्कंद गुप्त या चंद्रगुप्त फर्स्ट? फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए प्यारे बच्चों। ओके, हिस्ट्री का क्वेश्चन ये भी। ओके वेरी गुड, बहुत ही अच्छा, चलिए बहुत ही अच्छा, बहुत ही उम्दा। सो, आपका समय समाप्त होता है अब। इसका राइट आंसर होगा कुमार गुप्त फर्स्ट। कुमार गुप्त फर्स्ट ने नालंदा यूनिवर्सिटी बनवाया था। क्लियर है? जो समुद्रगुप्त थे इनको हम लोग बोलते हैं नेपोलियन ऑफ इंडिया। ठीक है, बहुत ही अच्छे रूलर थे, बहुत ही पावरफुल रूलर थे। ठीक है, चंद्रगुप्त फर्स्ट, ये आपका जो अगर मैं बोलता हूँ महाराजा धीराज की उपाधि सबसे पहले गुप्ता रूलर में इन्होंने ही लिया था। क्लियर है? और ये फर्स्ट इंडिपेंडेंट रूलर थे कि किसके? गुप्ता डायनेस्टी के। क्लियर है प्यारे बच्चों, समझ में आया? चलिए बहुत ही अच्छा, बहुत ही उम्दा। इसका राइट आंसर होगा कुमार गुप्त फर्स्ट। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, Which Buddhist council was held during the reign of Kanishka? Kanishka के समय वो कौन सा बौद्ध सम्मेलन हुआ था? कुल मिला के चार बौद्ध सम्मेलन हुए थे, तो कौन सा बौद्ध सम्मेलन हुआ था? फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा। आप लोग आंसर देते रहिए, मैं इसको एक डिफाइन कर देता हूँ, ठीक है। देखो चार बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था, वन टू थ्री फोर, ठीक है। कहाँ कहाँ हुआ था और उस समय कौन कौन राजा था, सब मैंने देखूंगा पहले प्लेस और इधर रूलर। तो कहाँ कहाँ हुआ था सुन लीजिए। पहला रा वा पा का, रा मतलब सबसे पहला बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था राजगीर में, वा मतलब दूसरा हुआ था वैशाली में, तीसरा हुआ था पाटलिपुत्र में, चौथा हुआ था कुंडलग्राम कश्मीर में। तो रा वा पा का इसका एक सूत्र है प्लेसेस को याद रखने का। अब रूलर्स का नाम लिया जाए, रूलर्स थे आ का आ का। ए फॉर अजात शत्रु, सबसे पहला बुद्धिस्ट काउंसिल जो राजगीर में हुआ था उसके रूलर का नाम क्या था, उस समय कौन से रूलर थे? आपका अजात शत्रु, ठीक है, समझ में आया। हरनायका डायनेस्टी का ये रूलर था, क्लियर। दूसरा, दूसरा जो बुद्धिस्ट काउंसिल होता है वैशाली में, उस समय रूलर कौन था? कल अशोक, कल अशोक। तीसरा कहाँ हुआ था बौद्ध काउंसिल? पाटलिपुत्रा में। इसका, इसका कौन था ये रूलर उस समय कौन था? अशोक, राजा अशोक, ठीक है, मौर्य वंश का। और जो चौथा बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था वो कश्मीर में हुआ था, कुंडल ग्राम नाम के एक जगह में, और उस समय रूलर कौन था भारत का? कनिष्क। तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर होगा फोर्थ नंबर। रावा पा का प्लेस का सूत्र हो गया और रूलर का सूत्र क्या हो गया? आ का आ का। ए फॉर अजातशत्रु, के फॉर कल अशोक, ए फॉर अशोक और के फॉर कनिष्क। बहुत ही अच्छा, ये एक सूत्र याद कर लीजिएगा। सो, जिनके आंसर डी नंबर है, वेरी गुड। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, वेयर is बीबी का मकबरा लोकेटेड इन इंडिया? बीबी का मकबरा इंडिया में कहाँ है? औरंगाबाद, आगरा, दिल्ली, लखनऊ। फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए जब तक मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ। बीबी का मकबरा याद रखिएगा, ये दिलरस, दिलरस बानो बेगम, दिलरस बानो बेगम जो औरंगजेब की, जो औरंगजेब की सबसे पहली बीवी थी, ठीक है, और सबसे औरंगजेब के दिल के करीब थी ये, क्लियर है। तो उनके याद में जब इनका मौत हुआ, जब इनका डेथ हुआ, उनके याद में औरंगज़ेब ने बीबी का मकबरा बनाया औरंगाबाद में, ठीक है। और जब इनके मौत के बाद अपनी वाइफ का उन्होंने क्या नाम रखा? रबिया दुर्रानी, रबिया दुर्रानी नाम रखा था। किसने? औरंगज़ेब ने। बीबी का मकबरा औरंगाबाद। क्लियर है, समझ में आया? और ये मिनी ताजमहल भी इसे कहते हैं, ठीक है, टॉम्ब ऑफ द लेडी भी कहते हैं। थोड़ा ताजमहल जैसा इसका क्या बनाया गया है, इसका स्ट्रक्चर बनाया गया है। याद रहेगा प्यारे बच्चों, बहुत ही खूब, बहुत ही उम्दा, समझ में आया। चलिए, ये कब बना था? 1699 में प्यारे बच्चों। सो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा। The Malimath committee reports deal with judicial delays. जो मालीमत कमेटी किस चीज़ का रिपोर्ट पेश किया था? Judicial delay, stock market reform, जो भी जुडिशियल, जो भी कानून के जो ये होता है, फैसला होता है उसमें जो लेट होता है, देरी होती क्यों होती है, स्टॉक मार्केट रिफॉर्म जो स्टॉक एक्सचेंज है उसमें उसमें कुछ चेंजेस लाने के लिए कमेटी, टेक्सटाइल सेक्टर रिफॉर्म्स जो कपड़ों और क्लॉथ्स का जो टेक्सटाइल्स बिजनेस है उसके सेक्टर में कुछ चेंजेस लाने के लिए, या चौथा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म जो भारत में मुजरिमों को जो सज़ा दी जा रही है उसमें कुछ चेंजेस लाने का। तो कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए प्यारे बच्चों। वेरी गुड, बहुत ही अच्छा। तो इसका राइट आंसर मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसका राइट आंसर क्या होगा? Criminal justice system, criminal justice system reform. याद रखिएगा 2000 ईस्वी में ये जो जस्टिस मालीमत है ये केरला हाई कोर्ट और कर्नाटक हाई कोर्ट के क्या थे? चीफ जस्टिस थे। इन्होंने 2000 ईस्वी में अपना रिपोर्ट को पेश किया था उस समय के भारत के deputy prime minister and home minister of India कौन थे उस समय? एल के आडवाणी साहब को इन्होंने अपना रिपोर्ट पेश किया था क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म पर। क्लियर है प्यारे बच्चों? क्लियर है? जहां डाउट हुआ कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा। Which of the following Dutch factory was set up earliest? बहुत ही उम्दा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखो जो भी मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ हर लेवल के लिए, चाहे आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हो चाहे cgl की तैयारी कर रहे हो, उस लेवल का मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ। इनमें से कौन सा डचों का फैक्ट्री भारत में सबसे पहले खुला? तो बोले याद रखना दो चीज़ हमें याद रखना, भारत में सबसे पहले कौन आए थे? पुर्तगाली हमला करने, मतलब जब मॉडर्न इंडिया पढ़ते हैं हम लोग। उसके बाद कौन आया था? डच, फिर इंग्लिश, ओके, फिर डेनिस, डेनिस मतलब स्वीडन वाले लोग, फिर आपके कौन आए थे, फिर आपके फ्रेंच आए थे, पुर्तगाली, डच, इंग्लैंड वाले लोग, फिर स्वीडन मतलब डेनिस वाले लोग, और आपका लास्ट में कौन आया था, फ्रेंच लोग। ठीक है, तो याद रखिएगा डच फैक्ट्री, याद रखिए डच फैक्ट्री का इनमें से सबसे पहले कौन सा खुला था, ऑप्शन फटाफट आंसर दीजिए। वेरी गुड, बहुत ही अच्छा, बहुत ही उम्दा। इसका राइट आंसर क्या होगा, पुलिकत 1610 में खुला था। कासिम बाजार सोलह में। वेट, टेक्निकल प्रॉब्लम, हाँ सबसे पहले यहाँ पर सबसे पहले कहाँ खुला था, 1610 में पुलिकत में, कासिम बाजार में सोलह सौ अंठावन, कैरिकल में सोलह सौ पैंसठ और यहाँ 1641। तो सबसे पहले कहाँ खुला, पुलिकत में। ठीक है, पुलिकत कहाँ पर प्यारे बच्चों, पुलिकत है आपका कहाँ पर होगी बताइए, फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। Very good, okay, so Pulicat का आंसर आपका क्या है, आंध्र प्रदेश। कासिम बाजार कोलकाता। कारिकल कहाँ पर है, कारिकल बताइए, कारिकल आपका है पुडुचेरी में। और बिमलीपट्टनम कहाँ पर है, ये आपका Visakhapatnam district Andhra Pradesh. Okay, so the right answer is Pulicat. अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे स्क्रीन पर ये रहा, Mitra Mandal was organised by, Mitra Mandal जो ये था वो किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था, V D Savarkar, Chapekar brothers, Anant Laxman Kanhere, BG Tilak. फटाफट कमेंट सेक्शन में प्यारे बच्चों आंसर दीजिए। बहुत ही उम्दा, बहुत ही अच्छा, गुड, वेरी गुड। चलिए आंसर आ रहा है, तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, आपका समय समाप्त होता है अब। Right answer will be V D Savarkar. V D Savarkar जिन्हें मित्र मेला को 1899 में स्टार्ट किया था with the help of his brother, और इसी मित्र मेला का नाम 1904 में क्या हो गया, अभिनव भारत, अभिनव भारत नाम हो गया। क्लियर है, समझ में आया प्यारे बच्चों, बहुत ही अच्छा। मित्र मेला का सबसे पहले किसने बनाया था, वी डी सावरकर। ये वही, ये वही वी डी सावरकर है जिन्हें काला पानी की सजा दी गई थी, सेलुलर जेल पोर्ट ब्लेयर में रखा गया था, और इनके नाम पर पोर्ट ब्लेयर में क्या बनाया गया, एयरपोर्ट बनाया गया। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा कर रहे हो आप लोग। शेयर लाइक सब्सक्राइब करते जाइएगा प्यारे बच्चों। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, the principle of Nai Talim was propounded by, जो नाई तालीम का एक प्रिंसिपल था ये किसके द्वारा प्रोपाउंडेड किया गया था?
ईश्वर चंद्र विद्यासागर, महात्मा गांधी जी, सैयद अहमद खान, देवेंद्र नाथ टैगोर। फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर आने चाहिए, बहुत ही उम्दा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। चलिए आंसर आइए, आ रहा है, बहुत ही अच्छा। चलिए चलिए बहुत ही अच्छा आंसर आ रहा है, ठीक है। सो इसका राइट आंसर मैं, मैं आपको बता देता हूँ, इसका राइट आंसर है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जी ने 1937 में नई तालीम, मतलब कहने का मतलब है बच्चों के अंदर एजुकेशन लाना, उनको एजुकेट करना देश के लिए, देश को आगे बढ़ाने के लिए, ये जो एजुकेशन सिस्टम जो के बारे में बताया था महात्मा गांधी जी ने, इसी को नई तालीम कहा गया 1937। It's Urdu word, okay clear. जिनके आंसर महात्मा गांधी है, वेरी गुड। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, British East India Company defeated the Portuguese in the. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, बहुत ही उम्दा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। बताइए वो कौन से युद्ध में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने पुर्तगालियों को सबसे पहले हराया था? चलिए फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर आने चाहिए। सो इसका, आपका इसका राइट आंसर मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसका राइट आंसर होगा battle of Suwali. Battle of Suwali 1612 में हुआ था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश गवर्नमेंट दोनों मिलकर किससे फाइट किए थे? पुर्तगालियों से, और पुर्तगालियों को उन्होंने हरा दिया था। सुवाली आपका गुजरात में एक आइलैंड है छोटा सा सूरत के पास, वहाँ पे ये फाइट हुआ था, क्लियर है। और जैसे ही अंग्रेजों ने पुर्तगालियों को हराया, वो जहांगीर के नज़र में आ गया, और जहांगीर ने तभी ये सोचा कि अब इनको हम फैक्ट्रीज खोलने को अलाउ कर, कर देते हैं, क्योंकि इन्होंने पुर्तगालियों को हराया जो बहुत पावरफुल थे उस समय, क्लियर है। बैटल ऑफ बक्सर सबको पता है, ये 1764 में हुआ था, ठीक है, समझ में आया, बहुत ही अच्छा। चलिए बैटल ऑफ प्लासी सबको पता है, सत्रह में हुआ था। बैटल ऑफ चमकौर, ये बहुत इंपॉर्टेंट बैटल, सुन लीजिएगा प्यारे बच्चों, ये 1704 में हुआ था, ठीक है। ये वही बैटल था, औरंगजेब की सेना के हेड थे वजीर खान, और इधर कौन था? सिख धर्म के लोग, जो सिख धर्म के लोग वो थे, मात्र 42 की संख्या थी उनकी, और उधर एक मिलियन लोग थे। तब ये फाइट हुआ था बैटल ऑफ चकमोर, क्लियर है। बाद में इन्होंने, मुगलों ने ये फाइट जीत लिया, बट सिख धर्म के लोगों ने बहुत ही अच्छा फाइट किया था, पूरा टक्कर दिए थे हर चीज़ में। बैटल ऑफ चमकौर कब हुआ था? 1704 में, क्लियर। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, Who led the Bardoli Satyagraha movement? इनमें से किसने बरदोली सत्याग्रह मूवमेंट को अगुवाई की थी? महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर, सरदार वल्लभ भाई पटेल, चितरंजन दास। फटाफट कमेंट सेक्शन में प्यारे बच्चों आंसर आना चाहिए। बहुत ही अच्छा, गुड, वेरी गुड। चलिए लाइक से सब्सक्राइब करते जाइए प्यारे बच्चों। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा सरदार वल्लभ भाई पटेल जी। 1928 में बरदोली मूवमेंट के उन्होंने लेट किया था। ये बरदोली मूवमेंट क्यों हुआ था सुन लीजिए। 1925 में गुजरात के क्षेत्र में बाढ़ आया था, जिस कारण से बहुत ही ज़्यादा फसलों का नुकसान हुआ था, लोगों के बीच भुखमरी हो गई थी, फेमाइन हुआ था, F A M I N E, famine हुआ था। क्लियर है? जिस कारण से, जिसके कारण से वो टैक्स नहीं दे पा रहे थे और ब्रिटिश सरकार उन पे 30% एक्स्ट्रा टैक्स उनसे मांग रहा था। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने आवाज़ उठाया और इसी मूवमेंट के बाद, इसी सत्याग्रह के बाद उनका नाम वहाँ की औरतों ने क्या दिया? सरदार। क्लियर है? बरदोली मूवमेंट के बाद। और Bardoli movement is a part of civil disobedience movement. Okay, clear है प्यारे बच्चों? अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा। Duncan Pass passage is located between, Duncan Pass किसके दो आइलैंड के बीच में बसा है? South and Little Andaman, North and Middle Andaman, North and South Andaman, Andaman and Nicobar. फटाफट कमेंट सेक्शन में प्यारे बच्चों आंसर दीजिए। ओके गुड, चलिए बहुत ही अच्छा, वेरी गुड। तो अब मैं इसको समझा देता हूँ। देखो, जब कभी भी आप भारत का नक्शा देखोगे तो याद रखिए, कभी भी ज्योग्राफी पढ़ना है तो एटलस लेके बैठिए, मैप लेके बैठिए, तब समझ में आएगा ज़्यादा। अगर अंडमान की मैं बात करता हूँ, कुछ इस प्रकार के आइलैंड है, एक दो तीन चार पाँच। सबसे ऊपर नॉर्दर्न अंडमान, उसके बाद मिडिल अंडमान, उसके बाद साउदर्न अंडमान, और ये जो छोटा सा पार्ट है इसको बोलते हैं लिटिल अंडमान, और ये नीचे का पार्ट क्या है? निकोबार। क्लियर है? क्लियर है? तो अब देखो, याद रखना, हम लोग क्या बोलते हैं, अंडमान और निकोबार को कौन बांटता है? टेन डिग्री चैनल। मतलब लिटिल अंडमान और निकोबार को, पूरा अंडमान निकोबार को कौन बांटा? टेन डिग्री चैनल। अब याद रखिएगा, जो साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान को बांटता है उसी को बोलते हैं डंकन पास। साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान को सेपरेट करने वाले को बोलते हैं डंकन पास। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? South and Little Andaman. Clear है प्यारे बच्चों, समझ में आया? Very good, keep it up. तो जिसका आंसर ए है, बहुत ही अच्छा, बहुत ही खूब। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा। Which river of India is called Vriddha Ganga? इनमें से कौन सा रिवर इंडिया का जिसे हम लोग बोलते हैं बूढ़ी गंगा, वृद्ध गंगा? फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। Godavari, Narmada, Krishna, Kaveri. Okay good, answer दीजिए फटाफट। चलो बहुत ही अच्छा। सो इसका राइट आंसर मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा गोदावरी। ये इंडिया का सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर है आफ्टर गंगा।
चौदह सौ पैंसठ मीटर हाइट मतलब इसका लेंथ है। क्लियर है? और गोदावरी नदी को हम लोग एक और नाम से जानते हैं, साउदर्न गंगा, दक्षिण गंगा, ठीक है, दक्षिण गंगा बोलते हैं। क्लियर है? समझ में आया? वेरी गुड। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, Khasi and Garo tribes mainly live in which state? जो खासी और जो गारो खासी जो जनजाति है वो भारत के किस राज्य में रहते हैं? नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम। फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर आने चाहिए बच्चों। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा, बहुत ही उम्दा। ओके गुड। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बट नेक्स्ट क्वेश्चन में जाने से पहले इसका आंसर तो बता दें आप लोगों को। तो इसका राइट आंसर क्या होगा सर? राइट आंसर होगा मेघालय। मेघालय कैपिटल शिलोंग। याद रखिए कभी मेघालय जाओगे तो कुछ ऐसे माउंटेन्स दिखेंगे, गारो, खासी, जैंतिया, लोसाई, ऐसे माउंटेन सीरीज दिखेगी। और इसलिए वहाँ पे गारो और खासी ट्राइबल, उनका नाम, उनके माउंटेन के नाम पर उनका ट्राइबल नाम भी है। क्लियर है? और ये मेघालय जगह है जहाँ पर कौन सा जगह है? चेरापूंजी है ना। मौसिनराम एक गांव है जो चेरापूंजी डिस्ट्रिक्ट ऑफ मेघालय है और ये पूरे प्लानट का सबसे वेटेस्ट प्लेस है। कभी वहाँ जाओगे तो बोर्ड पे लिखा होगा, पीले कलर के बोर्ड पे, the wettest area, the wettest place on the planet. Clear है? समझ में आया प्यारे बच्चों? नागालैंड का कैपिटल बताओ कोहिमा, मणिपुर का इम्फाल, मिजोरम का आइजॉल। वेरी गुड, बहुत ही अच्छा। अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, which of the following dams is constructed across Krishna river? इनमें से कौन सा डैम कृष्णा रिवर के अक्रॉस बनाया गया है? Ukai dam, Krishna Raja Sagar dam, Srisailam dam, Mettur dam. फटाफट कमेंट सेक्शन में प्यारे बच्चों आंसर आना चाहिए। सो वेरी गुड, बहुत ही अच्छा। चलिए बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा प्यारे बच्चों। तो याद रखिए इसका राइट आंसर क्या है? Srisailam dam. Srisailam dam Krishna river पे बनाया गया। कृष्णा राजा राजा सागर डैम कावेरी नदी पे, मेटूर डैम कावेरी नदी पर बनाया गया है। याद रखिए बहुत क्वेश्चन पूछता है। उकाई डैम ताप्ती नदी पर, क्लियर, सूरत पे। क्लियर हो गया? इसका आंसर क्या है? श्रीशैलम डैम। बहुत ही अच्छा, बहुत ही उम्दा यार, बहुत ही अच्छा प्यारे बच्चों। और स्पेशली बॉयज एंड गर्ल्स जो भी इसमें जुड़े हैं, प्लीज़ कमेंट फटाफट फास्ट कीजिए, है ना, और अच्छा लगेगा। अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, the eastern most point of India is. Bharat का जो पूर्वी जो सबसे टिप पर पॉइंट है जहां से भारतीय सीमा खत्म होती है वो कौन सा है? फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। ओके गुड, चलिए बहुत ही अच्छा। ऑप्शन है कीबिथू, डो डोलचारा, मुकुचुंग और वोका। फटाफट कमेंट सेक्शन में। सो, आपका समय समाप्त होता है अब। राइट आंसर किबिथू। किबिथू कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश। और वहाँ पर आइसो नाम का एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर किबिथू है। लोहित नदी जो तिब्बत से निकलती है, भारत किबिथू से ही इंटर करती है, याद रखिए। और लोहित नदी पर पूरे इंडिया का सबसे लंबा रोड रिवर ब्रिज है, मतलब रिवर है जिसको बोलते हैं, ऊपर ब्रिज है नीचे रिवर है, ठीक है। उसका नाम क्या है? उसका नाम क्या है? ढोला सदिया ब्रिज, और उसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं भूपेन हजारिका ब्रिज। क्लियर है? फटाफट। उसका लेंथ कितना है? Nine point fifteen kilometre. Clear? अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, which of the following continent have no volcanoes in their province. इनमें से कौन सा कॉन्टिनेंट में एक भी वॉल्केनो नहीं है? फटाफट, Europe, Asia, South Africa, Australia. फटाफट आंसर दीजिए। बहुत ही अच्छा, बहुत ही उम्दा। ओके, सो मैं इसका राइट आंसर बताता हूँ। जिनका राइट आंसर होगा वेरी गुड, उनके लिए ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में एक भी वॉल्केनो नहीं है। पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा वॉल्केनो किस देश में है? फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। सबसे ज़्यादा हाईएस्ट नंबर ऑफ वॉल्केनोज, इसका राइट आंसर होगा इंडोनेशिया। फटाफट बच्चों, इंडोनेशिया में सबसे ज़्यादा वॉल्केनोज, एक्टिव वॉल्केनोज। ओके, अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, which of which is the weakest bone of the human body. मानव शरीर का सबसे कमजोर हड्डी बताइए। स्टेपिस, मैलियस, मैंडिबल या hyoid bone. Okay, very good, बहुत ही अच्छा। चलिए, बहुत ही उम्दा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, पीसीएस में पूछा गया ये क्वेश्चन है। ओके, बहुत ही अच्छा। सो इसका राइट आंसर मैं आपको बताता हूँ। इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट होगा मैलियस। याद रखिएगा, सभी लोग आंसर स्टेपिस दे रहे होंगे, गुड, सुन लो, आंसर इज मैलियस. याद रखिएगा, ये दोनों ईयर बोन है, हमारी कान की हड्डी, कान में तीन हड्डी है, स्टेपिस, मैलियस और इनकस, एक कान में मतलब छः हड्डी होती है दोनों कान मिलाकर। मैंडिबल याद रखना, strongest bone of the body, strongest bone of the body, जो जबड़े का जो हड्डी होता है उसको मैंडिबल बोलते हैं। वाइड बोन किसको बोलते हैं? गले की हड्डी को, गले की हड्डी को। याद रखना, सबसे कमजोर हड्डी मैलियस है और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट हड्डी मैंडिबल है, जबड़े की हड्डी, जॉ बोन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, which part of the brain affects the consumption of alcohol in the body. मतलब जब कभी भी हम लोग अल्कोहल का सेवन करते हैं, शराब का सेवन करते हैं, तो उस समय हमारा ब्रेन का कौन सा पार्ट अफेक्ट करता है सबसे पहले? Cerebrum, medulla oblongata, cerebellum, pons. फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दिए प्यारे बच्चों। ओके गुड, वेरी गुड, चलिए बहुत ही अच्छा। सो इसका राइट आंसर मैं आपको बताता हूँ। इसका राइट आंसर क्या होगा?
सेरेबेलम। याद रखिएगा, बॉडी का muscle movement, speaking power, body balancing कौन करता है? सेरेबेलम। जब अल्कोहल का सेवन हम लोग करेंगे तो हमारा बॉडी बैलेंस भी बिगड़ेगा, मसल मूवमेंट भी बिगड़ेगा, बोलना कुछ और है, बोल देंगे कुछ और, ये सब कौन करता है? अल्कोहल करेगा, जिसका इफेक्ट होता है सेरेबेलम थोड़ी देर के काम करना बंद कर देता है। सेरेब्रम क्या करता है? याद रखिएगा, कोई भी आप सपना देखते हो, ख्वाब देखते हो, इंटेलिजेंस माइंड होता है जो आप लोग पढ़ने में हेल्प करता है, मैथमेटिक्स बनाते हो, रीजनिंग बनाते हो, वो सेरेबेलम का काम है। मेडुला ऑब्लोंगेटा का काम क्या है? ये बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करती है, जैसे हिचकी आता है, खांसी होती है, ब्लिंकिंग ऑफ आइज होता है, ठीक है, उबासी आती, हिकअप्स आते हैं, ठीक है, ढकार आता है, बर्फ होता है, ये सब मेडुला ऑब्लोंगेटा करता है। पोन्स का काम क्या है? पोन्स का काम ये है, कोई भी स्पाइनल कॉर्ड से इंफॉर्मेशन पहुंचाना है हाइपोथैलेमस तक, वो कौन लेके जाएगा? पोन्स लेकर जाएगा। क्लियर है प्यारे बच्चों? इसका राइट आंसर क्या होगा? सेरेबेलम। अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, Which of the following fibres is considered as the strongest natural fibre? इनमें से कौन सा फाइबर है जो स्ट्रॉन्गेस्ट नेचुरल फाइबर जिसे कहते हैं? फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। सो, आपका समय समाप्त होता है अब। इसका राइट आंसर क्या होगा प्यारे बच्चों? इसका राइट आंसर होगा silk. Silk is the strongest natural fibre. Very good. अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, Murti Devi award is given in the field of. Murti Devi award किस फील्ड में दिया जाता है प्यारे बच्चों? तो फिर समझ पहले मूर्ति देवी अवार्ड क्या है। ये एक तरह का ज्ञानपीठ अवार्ड है, याद रखिएगा। ये बस इंडियन राइटर को ही दिया जाता है, ये बस इंडियन राइटर को ही दिया जाता है। क्लियर है? और जो इंडियन राइटर को जो दिया जाता है वो भारत का 22 ऑफिशियल लैंग्वेज और एक इंग्लिश, मतलब 23 लैंग्वेज में उसे अपना कुछ लिखना पड़ेगा, उसे अपनी कुछ बातों को देश में बताना पड़ेगा इन लैंग्वेज में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? लिटरेचर। लिटरेचर के फील्ड में दिया जाता है प्यारे बच्चों। समझ में आया? Very good, keep it up. अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, Kala Ghoda festival is amongst prominent culture event in. Kala Ghoda जो फेस्टिवल है कहाँ मनाया जाता है भारत में, किस राज्य में? फटाफट आंसर दीजिए प्यारे बच्चों। वेरी गुड, बहुत ही अच्छा। इसका राइट आंसर मैं आपको बताता हूँ, फटाफट बताऊंगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा Mumbai. Okay, technical problem, okay, हाँ थोड़ा टेक्निकल प्रॉब्लम हो रहा है प्यारे बच्चों।
सो काला घोड़ा फेस्टिवल ये कहाँ मनाया जाता है? काला घोड़ा फेस्टिवल प्यारे बच्चों मुंबई मनाया जाता है, ठीक है। ये नौ दिन का फेस्टिवल है, नाइन डेज फेस्टिवल है ये जो मुंबई मनाया जाता है, जहाँ पर आर्ट कल्चर, उसके बाद पेंटिंग, डांस, बहुत कुछ म्यूज़िक, उस पर ये कार्यक्रम होता है, ठीक है, साउथ मुंबई में। ओके, जिनके आंसर मुंबई है, वेरी गुड। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, which of the following acid is used in lead storage battery. इनमें से कौन सा एसिड का यूज जो कार बैटरी होती है, लेड स्टोरेज बैटरी होता है, उसमें यूज होता है? फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। Hydrochloric acid, nitric acid, sulphuric acid, formic acid. फटाफट कमेंट सेक्शन में प्यारे बच्चों आंसर चाहिए इसका। ओके गुड, बहुत ही सबका अच्छा आंसर आने लगा है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा प्यारे बच्चों? इसका राइट आंसर होगा S two S O four sulphuric acid का यूज होता है बैटरीज में। क्लियर है? बहुत ही अच्छा, बहुत ही उम्दा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, Narora atomic research power station is located in which state of India? जो Narora atomic research power station है वो भारत के किस राज्य में है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा। फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए प्यारे बच्चों। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा प्यारे बच्चों। सो इसका राइट आंसर मैं आपको देना चाहता हूँ। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश में है Narora atomic research power station. Clear है? समझ में आया? कुल मिलाकर भारत में सात पावर स्टेशन है एटॉमिक रिसर्च स्टेशन। अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, the sun is seen before the actual sunrise because of. जो सन, जैसे जो जब सनराइज होता है उससे पहले ही हमें दिखता है कि पूरा लाइट है कि सन अब उगने वाला है, तो ये किस कारण से होता है? Reflection, refraction, scattering of light, rectilinear propagation of light. फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए प्यारे बच्चों। ओके गुड, बहुत ही अच्छा। तो इसका राइट आंसर मैं आपको बताना चाहता हूँ। इसका राइट आंसर क्या होगा? Scattering of light. Scattering of light, जब सूर्य देवता निकलते हैं तो उस समय क्या होता है, इनके लाइट पूरे एटमॉस्फेयर में स्कैटर्ड करते हैं, जिस कारण स्कैटरिंग ऑफ लाइट का फेनोमेनन से हम जो सन का उगने से पहले ही उसके लाइट्स को हम लोग देख सकते हैं। ओके वेरी गुड। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, at what temperature the density of water is maximum. पानी का घनित घनत्व किस तापमान पे सबसे ज़्यादा होता है? फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर बताइए।
100 degree Celsius, zero degree, four degree, two seventy three degree Celsius. Okay, तो ये समझिएगा, जीरो से चार डिग्री तक पानी का डेंसिटी बढ़ता है। जैसे चार डिग्री के ऊपर होने लगता है तो डेंसिटी घटने लगता है, घनत्व घटने लगता है। तो सबसे ज़्यादा आपका डेंसिटी किसमें हम लोग पाया जाएगा? फोर डिग्री सेल्सियस में। सो इसका राइट आंसर होगा फोर डिग्री सेल्सियस, जिनके आंसर राइट है, very good, keep it up. अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा। The national calendar was adopted by the government of India on, जो भारत का जो नेशनल कैलेंडर है, जो हिंदू कैलेंडर इसको बोलते हैं, वो किस दिन भारत में उसे अपनाया गया? चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, तेरह मई उन्नीस सौ बावन, बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन। फटाफट कमेंट सेक्शन में प्यारे बच्चों आंसर आने चाहिए। सो इसका राइट आंसर मैं आपको बताता हूँ, इसका राइट आंसर क्या होगा? बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन। इस दिन इंडियन कैलेंडर, नेशनल कैलेंडर को भा-, भारत की सरकार ने एडॉप्ट किया था। ठीक है, क्लियर है, समझ में आया? अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा। Which article of the Indian Constitution states that there shall be a high court for each state? Bharat के संविधान के किस अनुच्छेद में यह बताया गया है कि भारत के हर राज्य में क्या होगा? उच्चतम न्यायालय होगा, उच्च न्यायालय होगा। तो इसका ऑप्शन आपके आर्टिकल्स में दिया हुआ है एक सौ चौबीस, दो सौ चौदह, दो सौ सोलह, एक सौ बारह। फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए प्यारे बच्चों। ओके गुड। सो इसका राइट आंसर मैं आपको बताता हूँ, the right answer will be two hundred fourteen, दो सौ चौदह। एक सौ चौबीस किसका है? सुप्रीम कोर्ट का। दो सौ छब्बीस किसका है? रिट्स का। रिट्स का मतलब जब कभी भी आपका मौलिक अधिकार का हनन होगा तब आप लोग आर्टिकल दो सौ छब्बीस के थ्रू हाई कोर्ट में जा सकते हैं, जहां पर हाई कोर्ट आपको पांच प्रकार का रिट देगा: habeas corpus, mandamus, certiorari, prohibition and quo warranto. Clear है? और एक सौ बारह जो है ये किसका? Annual financial budget. Annual financial budget याद रखिएगा एक सौ बारह में है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उसी को बजट बोलते हैं। इसका राइट आंसर क्या है? दो सौ चौदह प्यारे बच्चों। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा। Vermiform appendix affected which part of the human body? जो अपेंडिक्स होता है ह्यूमन बॉडी में वो कौन से पार्ट को अफेक्ट करता है? Small intestine, large intestine, liver, pancreas. फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए प्यारे बच्चों। ओके गुड, वेरी गुड। अगर मैं बात बोलता हूं जब हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन से खाना जाता है लार्ज इंटेस्टाइन, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में कौन सा, लार्ज इंटेस्टाइन में कौन सा खाना जाता है? अनडाइजेस्टेड फूड। तो याद रखिएगा लार्ज इंटेस्टाइन में एक पार्ट होता है सीएकम, इसी सीएकम में वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स का एक्स्ट्रा स्किन निकल जाता है, ठीक है, और जिस कारण से इंसान के पेट में बहुत ज़्यादा पेन होता है। सो ये किस पार्ट को अफेक्ट करता है? Large intestine, large intestine part को अफेक्ट करता है। और इसमें हमारे पेट में, हमारे एब्डोमिनल पार्ट में, एब्डोमिनल पार्ट में बहुत ज़्यादा क्या होता है? पेन होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा, जिसका आंसर बी है। Very good. Nomadic elephant military exercise in is in between which country? Nomadic elephant जो आपका मिलिट्री एक्सरसाइज है, जो युद्धाभ्यास है, ये किन दो कंट्री के बीच में? India Mongolia, India Russia, India Sri Lanka, India France. फटाफट कमेंट सेक्शन में, बहुत ही अच्छा। ओके गुड, वेरी गुड। चलिए सो इसका राइट आंसर मैं आपको बताता हूँ। इसका राइट आंसर क्या होगा? इंडिया मंगोलिया। इंडिया रसिया के बीच में कौन सा होता है? शक्ति। इंडिया श्रीलंका मित्र शक्ति, फ्रांस वज्र। यह तीनों आपका होता है अलग अलग। और सभी देश में मैं आपको हर देश का मिलिट्री एक्सरसाइज मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बता दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा। Who is the viceroy of the India during Quit India movement? जब भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत के वायसरॉय कौन थे? लिनलिथगो, कॉर्नवालिस, माउंटबेटन, एलनबोरो। फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। ओके गुड, वेरी गुड। चलिए बहुत ही अच्छा। सो इसका राइट आंसर मैं आपको बताना चाहता हूँ, लिनलिथगो जी, है ना। एटीन थर्ट नाइनटीन थर्टी सिक्स से 1943 के लगभग में लिनलिथगो थे और इन्हीं के समय क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था गांधी जी द्वारा। ओके सो आज का सेशन हमारा यहाँ समाप्त होता है। होप सो आप लोग बहुत इंजॉय किए होंगे और अपने अपने फटाफट स्कोर कार्ड, अपना मार्क बोर्ड फटाफट कमेंट सेक्शन में आप लोग दीजिए, है ना। बहुत ही अच्छा आज का सेशन भी बहुत ही लाजवाब रहा। अब देखो प्यारे बच्चों, एक और चीज़ है, कल बहुत लोगों ने कमेंट किया था ये कि सर स्टैटिक जीके का। सो कल हमारा सैटरडे संडे दो दिन स्टैटिक जीके और करंट अफेयर्स का सेशन चलेगा। और एक और बात याद रखो, यहाँ पर जो लिंक दिया टेलीग्राम में उससे आप लोग फटाफट कनेक्ट हो जाइए। जो भी आप लोगों को डिमांड है, जो भी चीज़ पढ़ना है, क्या क्या सब टेलीग्राम पे लिख के दीजिएगा। क्योंकि देखो क्या होता है, <coughs> यहाँ कमेंट सेक्शन चल रहा है तो इतने लोगों के कमेंट्स आते हैं कि सबके कमेंट्स पे कौन क्या लिख रहा है बार बार मुझे पीछे जाकर सर्च करना पड़ता है। तो क्या होता है कि उससे मेरा टाइम भी जाता है। तो आप लोग ऐसा करो कि जो टेलीग्राम का लिंक है उस पर जुड़ो और वहाँ पर डायरेक्टली मुझे मैसेज करो कि सर कौन सा टॉपिक पढ़ना है, कौन सा टॉपिक है, ठीक है। एक बच्ची ने कल ही मैसेज किया था सर स्टैटिक जीके का पार्ट करवाइएगा, तो इसलिए सैटरडे संडे को स्टैटिक जीके का हम लोग एमसीक्यूज़ करेंगे। क्लियर? आज फ्राइडे हो गया, कल सैटरडे संडे दो दिन स्टैटिक जीके जीके का। और इसके अलावा और भी कुछ भी होगा जो सब्जेक्टिव वाइज पॉलिटी पढ़ना है, साइंस पार्ट पढ़ना है, उसको मंडे से फिर हम लोग कुछ शेड्यूल करेंगे। क्लियर है? समझ में आया? और एक बात याद रखो, जितने लोग जुड़ रहे हैं प्लीज़ उस चीज़ को शेयर करो, हमारे वीडियोस को शेयर करो कि लोग और जुड़ें और बच्चों की भीड़ हो। क्लियर है? तब और ही मज़ा आएगा पढ़ने में, है ना? तो बहुत ही अच्छा आप लोग कर रहे हो और उम्मीद है आप लोग ऐसे ही करते जाओगे और ऐसे ही हमारा साथ दोगे, ठीक है। अगर आप हमारा साथ दोगे तो कहीं ना कहीं हम भी आपका साथ दे रहे हैं आपकी पढ़ाई में, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से इंजॉय करो, पढ़ाई करो, ठीक है, अपने घर पे सुरक्षित रहो। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे और टेलीग्राम चैनल पे जुड़कर डायरेक्टली वहाँ पर आप लोग मैसेज करो। क्लियर है? अभी तक पाँच दिन का पीडीएफ उस पर ऐड हो गया है, जो कल का जो छठा दिन का और सातवां दिन का आज रात तक ऐड हो जाएगा और आप लोग वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लो। ओके, होप सो बहुत अच्छा रहा सेशन। अब लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, कल मिलेंगे। अच्छे से रहना आप लोग। Very good, have a nice day, good night, thank you so much, सब खैर।